सनातन धर्म को लेकर DMK के नेता उदयनिधि स्टालिन और Congress पार्टी के नेता priyank kharge के बयान पर विवाद थमता नजर नहीं आ रहा है और इसको लेकर विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A पर BJP लगातार हमलावर है। अब BJP ने एक बार फिर से विपक्षी गठबंधन पर बड़ा हमला बोला है। नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर, मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। BJP के नेता Nitesh Rane ने विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A पर बड़ा हमला बोला है। Nitesh Rane ने ये कहा कि हिंदू धर्म के खिलाफ ये गठबंधन बना हुआ है और इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि जो मीटिंग कल sharad pawar के आवास पर हुई है, दरअसल इस बैठक में सनातन का अपमान करने के लिए DMK नेताओं का सम्मान और अभिनंदन किया गया है। तो कुल मिलाकर विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A की जो मीटिंग कल एनसीपी नेता sharad pawar के आवास पर हुई और वहां पर DMK के उन नेताओं का अभिनंदन और सम्मान किया गया जो सनातन धर्म को लेकर लगातार बयानबाजी कर रहे हैं, उसे नष्ट करने की बात कर रहे हैं, सनातन की तुलना एचआईवी से की जा रही है। इसको लेकर अब BJP भड़की हुई है और इसी कड़ी में Nitesh Rane का ये बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि ये जो विपक्ष का गठबंधन है, जिसका हिस्सा Congress पार्टी भी है, ये हिंदू धर्म के खिलाफ गठबंधन बना है। Nitesh Rane ने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
कल INDIA alliance की बैठक दिल्ली में हुई, वो पवार साहब के घर में हुई। हमारे पास ऐसी मालूमात है कि उस INDIA alliance के बैठक में जो DMK भी के साथी भी थे, उधर के लीडर थे, और DMK के लीडरों के माध्यम से जो पिछले के हफ्तों से सनातन धर्म के खिलाफ जो बोला जा रहा है, हिंदू समाज के खिलाफ जो बोला जा रहा है, तो वही DMK का कल अभिनंदन का ठराव कल लिया गया, उनकी प्रशंसा की गई। तो हमको यही सवाल करना है कि अगर आप DMK के सनातन धर्म के स्टेटमेंट को अगर आप सपोर्ट करते हैं, तो ये जो india alliance जो तैयार हुआ है वो हिंदू धर्म को ख़त्म करने के लिए हुआ है क्या? हिंदू धर्म को मिटाने के लिए हुआ है क्या? कि जिस DMK हमारे हिंदू धर्म को नाम र-, गाली दे रहे हैं, उसका अगर आप उसको अगर अभिनंदन कर रहे होंगे तो india alliance का असली चेहरा क्या है ये देश की जनता पहचान लिया है।
तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि एनसीपी के अध्यक्ष जो हैं sharad pawar, उनके आवास पर ये I.N.D.I.A गठबंधन की समन्वय समिति की बैठक हुई और BJP के प्रवक्ता Nitesh Rane ने इस बैठक पर हमला बोला और इस गठबंधन को हिंदू विरोधी उन्होंने बताया। उन्होंने बैठक में शामिल गठबंधन के नेताओं पर हिंदू धर्म के खिलाफ जारी बयानबाजी को सहमति देने का भी आरोप लगा दिया। इतना ही नहीं, जिस तरीके से नितेश राणे ने ये बयान दिया है, उन्होंने ये बताया कि उन्हें sharad pawar के आवास पर हुई बैठक के बारे में जानकारी मिली और इस बैठक में शामिल नेताओं पर यह आरोप नितेश राणे की ओर से लगाया गया है कि उन सभी ने सनातन धर्म के विरुद्ध बयान देने वाले, उसे डेंगू और मलेरिया बताने वाले DMK के नेताओं का अभिनंदन इस बैठक में किया गया। उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि दरअसल ये विपक्ष का जो गठबंधन है वो हिंदू धर्म के खिलाफ है। सनातन धर्म को खत्म करने के लिए ये गठबंधन तैयार किया गया है। इतना ही नहीं, BJP के तमाम बड़े नेता, फिर चाहे वो BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा हो, फिर चाहे वो रविशंकर प्रसाद हो या फिर BJP की ओर से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है उसमें लगातार ये कहा जा रहा है कि दरअसल ये राहुल सोनिया का गुप्त एजेंडा है, ये गठबंधन जो है वो हिंदू धर्म के खिलाफ तैयार किया गया है। इतना ही नहीं, BJP ने आरोप लगाया है कि वोट बैंक की राजनीति के लिए सनातन धर्म पर हमला विपक्षी गठबंधन का गुप्त एजेंडा है। और इस पर हालांकि Congress पार्टी भी भड़की हुई है। उनकी तरफ से ये कहा गया है कि हमें ढोंगी लोगों से सीखने की जरूरत नहीं है, यानी जो सियासी बयानबाजी का दौर है वो अब इन बयानों को लेकर चरम पर है। सबसे पहले जो मुख्यमंत्री हैं तमिलनाडु के एम के स्टालिन, उनके जो बेटे हैं उदयनिधि स्टालिन, उनकी तरफ से सनातन धर्म को नष्ट करने की बात कही गई। डेंगू और मलेरिया जैसी बीमारियों से उसकी तुलना की गई और उसके बाद DMK के एक के बाद एक कई नेताओं की ओर से बयान सनातन पर दिया गया है। ए राजा से लेकर कई नेताओं का बयान सामने आ चुका है जब बार-बार सनातन धर्म का अपमान किया जा रहा है। और यही वजह है कि महाराष्ट्र से जो BJP के नेता हैं नितेश राणे, वो अब भड़के हुए हैं और ये जो विपक्ष का गठबंधन है इसकी तुलना उन्होंने हिटलर से कर दी। उन्होंने ये कहा कि हिटलर ने जो जर्मनी से किया वही india alliance के लोग कर रहे हैं। देश में 90% हिंदू रहते हैं, ये हमारा हिंदू राष्ट्र है। इस हिंदू राष्ट्र में हिंदू धर्म को ही खत्म करने का अभिनंदन किया जा रहा है। ऐसे लोगों को क्या देश की जनता स्वीकार करेगी? राणे ने यह भी कहा कि हिंदू समाज I.N.D.I.A गठबंधन को जवाब देगा। ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है, क्योंकि देश के कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं और चुनावी लिहाज से अगर देखा जाए तो अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग राजनीतिक समीकरण हैं। तो ऐसे में सवाल यही उठ रहे हैं कि जिस तरीके से सनातन को लेकर ये बयान दिए जा रहे हैं, सनातन धर्म का अपमान हो रहा है, उसे नष्ट करने की बात हो रही है और DMK जो है वो विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A का हिस्सा है, तो ऐसे में DMK के नेताओं पर एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा है?
अब भी उनका इस गठबंधन में सम्मान क्यों हो रहा है? क्या ये किसी रणनीति के तहत बयानबाजी हो रही है? क्या वाकई BJP के जो आरोप हैं कि ये विपक्ष का एक गुप्त एजेंडा है, तो क्या वाकई ये गुप्त एजेंडा है? क्या किसी रणनीति के तहत ये बयानबाजी हो रही है? क्या एक वर्ग विशेष का वोट बैंक साधने के लिए ये राजनीति हो रही है? ये तमाम सवाल जो हैं वो आम जनता के मन में भी है और यही वजह है कि ये बयानबाजी का दौर थम नहीं रहा है। और जब एनसीपी के जो चीफ हैं sharad pawar, उनके घर पर ये बैठक हुई जिसमें आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव, डी राजा, टीआर बालू, समाजवादी पार्टी के जावेद अली, Congress की ओर से गुरदीप सिंह सप्पल और कई और नेता जो हैं sharad pawar के घर पर मौजूद रहे और यहां फैसला हुआ सीट शेयरिंग पर। पहले राज्य इकाई चर्चा करेगी, उसके बाद कोऑर्डिनेशन कमेटी में ये मामला आएगा। ये तमाम जो चीजें हैं वो इस बैठक में दरअसल हुई हैं, बातचीत इस बैठक में इन तमाम चीजों पर हुई है। लेकिन यहां पर जो बवाल है वो बवाल है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन के बेटे उदयनिधि और DMK सांसद ए राजा का जो बयान है सनातन धर्म को लेकर, उसके बाद जो वहां के शिक्षा मंत्री हैं पोनमुंडी, उनका भी सनातन पर जो बयान सामने आया है उससे कहीं ना कहीं ये सियासी बवाल जो है देखने को मिल रहा है। BJP इन बयानों को लेकर Congress और विपक्ष के गठबंधन पर हमलावर है। हालांकि Congress भी पलटवार कर रही है, लेकिन सनातन पर की गई टिप्पणी जाहिर तौर पर विपक्ष के लिए मुश्किलें बढ़ा सकती हैं, क्योंकि जिस तरीके के आरोप लग रहे हैं विपक्ष पर कि ये उनका गुप्त एजेंडा है और इस तरीके से ये बयानबाजी हो रही है, तो ऐसे में ये बयानबाजी कहां जाकर थमेगी और इसका कितना बड़ा नुकसान जो है वो विपक्ष को होगा, ये आने वाले वक्त में देखना होगा। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।